हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग कंपैरिजन करने वाले हैं OnePlus Nord 3 and Vivo V27 Pro smartphone को। दोस्तों, ये दोनों स्मार्टफोन इंडिया के अंदर काफी सिमिलर प्राइस पे देखने को मिलने वाले हैं। सो आपके लिए जानना काफी ज्यादा जरूरी होता है कि इन दोनों स्मार्टफोन में से आपके लिए कौन सा स्मार्टफोन सबसे अच्छा रहेगा। लेकिन उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए और अधिक समय ना लेते हुए कंपेरिजन को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, बात करें सबसे पहले लुक एंड डिजाइन की, तो इन दोनों स्मार्टफोन का लुक एंड डिजाइन काफी ज्यादा डिफरेंट देखने को मिलता है। जहाँ पे Vivo V27 Pro के अंदर आपको एक फोटोक्रोमिक टेक्नोलॉजी वाला बैक पैनल देखने को मिलता है, जो कि सन के कांटेक्ट में आने पे अपने कलर को चेंज करता है एंड ये देखने में भी काफी ज्यादा कूल लगता है। वहीं पे OnePlus Nord 3 smartphone के अंदर आपको एक ग्लास पैनल देखने को मिलता है, साथ ही जिसमें आपको गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन देखने को मिलता है। एंड Vivo V27 के लुक की बात करें तो इसमें आपको एक कर्व डिस्प्ले भी देखने को मिलती है। सो लुक वाइज तो Vivo V27 Pro winner हो जाता है, लेकिन अगर आपके लिए ब्रांड वैल्यू काफी ज्यादा मायने रखता है तो आप डेफिनेटली OnePlus Nord 3 की तरफ जा सकते हैं। अब बात करें दोनों स्मार्टफोन के डिस्प्ले के बारे में, तो डिस्प्ले काफी ज्यादा सिमिलर देखने को मिलता है दोनों स्मार्टफोन का, जहां पे Vivo V27 Pro के अंदर आपको 6.78 इंच की full HD super AMOLED display देखने को मिलती है एंड वहीं पे आपको OnePlus Nord 3 में भी 6.74 इंच की full HD super AMOLED display देखने को मिलती है। साथ ही दोनों स्मार्टफोन में आपको 120 हर्ट्ज का फास्ट रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाता है। सो डिस्प्ले वाइज दोनों स्मार्टफोन काफी सिमिलर देखने को मिलते हैं, लेकिन Vivo V27 Pro smartphone के अंदर आपको एक कर्व डिस्प्ले देखने को मिलता है, जो कि डेफिनेटली फोन के लुक को काफी ज्यादा इनहेंस कर देता है। सो डिस्प्ले वाइज भी Vivo V27 Pro winner हो जाता है। एंड अब अगर बात करें प्रोसेसर की, तो ये सबसे ज्यादा मेन चीज है और यहाँ पे आपको काफी ज्यादा डिफरेंस देखने को मिलेगा दोनों स्मार्टफोन में, जहाँ पे आपको Vivo V27 Pro smartphone के अंदर एक MediaTek Dimensity बयासी सौ का प्रोसेसर देखने को मिलता है। वहीं पे आपको OnePlus Nord 3 में आपको एक Dimensity 9000 का प्रोसेसर देखने को मिलता है। सो डेफिनेटली प्रोसेसर के मामले में OnePlus Nord 3 Vivo V27 Pro smartphone को पीछे छोड़ देता है। अगर आप अपने स्मार्टफोन में हैवी गेमिंग करना चाहते हैं तो डेफिनेटली आपको OnePlus Nord 3 की तरफ जाना चाहिए। सो दोनों स्मार्टफोन के कैमरा भी काफी ज्यादा सिमिलर देखने को मिलता है। बैक पैनल में दोनों ही स्मार्टफोन में आपको ट्रिपल कैमरे का सेटअप देखने को मिलेगा एंड दोनों ही स्मार्टफोन में आपको प्राइमरी कैमरा 50 मेगापिक्सल का, अल्ट्रा वाइड कैमरा आपको 8 मेगापिक्सल का एंड 2 मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा देखने को मिलता है। एंड वही फ्रंट कैमरे की बात करें तो फ्रंट कैमरे के मामले में Vivo V27 Pro winner हो जाता है, क्योंकि Vivo V27 Pro smartphone के अंदर आपको एक 50 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है, जहाँ पे OnePlus Nord 3 smartphone के अंदर आपको एक 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है। सो अगर आपको कैमरे के लिए स्मार्टफोन लेना है तो डेफिनेटली आप Vivo V27 Pro की तरफ जा सकते हैं। लेकिन आपको हल्के फुल्के काम करने हैं, अगर आपको बैक कैमरे का ज्यादा यूज करना है एंड फ्रंट कैमरे के आपके लिए उतना मायने नहीं रखता है, तो आप definitely OnePlus Nord 3 smartphone को भी परचेस कर सकते हैं। लेकिन कैमरे वाइज मेरे कंपेरिजन के हिसाब से Vivo V27 Pro winner हो जाता है। अब बात करें इन दोनों स्मार्टफोन के बैटरी एंड चार्जिंग की, सो दोनों स्मार्टफोन के चार्जिंग एंड बैटरी में काफी डिफरेंस देखने को मिलेगा, जहां पे आपको Vivo V27 Pro smartphone के अंदर ही छियालीस सौ एम एच की बैटरी देखने को मिलती है, वहीं पे आपको 66 वाट का चार्जर देखने को मिलता है। एंड OnePlus Nord 3 के अंदर आपको एक 5000 एम एच की बैटरी देखने को मिलती है, जिसके साथ आपको एक 80 वाट का फास्ट चार्जिंग देखने को मिलता है। सो बैटरी एंड चार्जिंग के मामले में OnePlus Nord 3 winner हो जाता है। सो, अगर आपके लिए बैटरी काफ़ी ज़्यादा मायने रखता है तो डेफिनेटली आप OnePlus Nord 3 की तरफ जा सकते हैं। ओवरऑल कंपैरिजन की बात करें तो ये दोनों स्मार्टफोन अपने स्पेक्स के हिसाब से काफ़ी अच्छे हैं, लेकिन अगर आपके लिए ब्रांड वैल्यू काफ़ी ज़्यादा मायने रखती है तो डेफिनेटली आप OnePlus Nord 3 की तरफ जाएंगे। लुक एंड डिजाइन काफ़ी ज़्यादा मायने रखता है तो डेफिनेटली आप Vivo V27 Pro smartphone की तरफ जा सकते हैं। अब आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आप इन दोनों स्मार्टफोन में से किस स्मार्टफोन को बाई करने वाले हैं। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिएगा, ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। कुछ प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट कीजिएगा। आज की इस वीडियो को मैं भी समाप्त करेंगे। जय हिंद, जय भारत।